हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल online shikshan पर। मित्रों मित्रों हमने कल 131 तक क्वेश्चन का देखा था दोस्तों, समजात अंक और समरूप अंक के बारे में देखा था। इससे पहले हम वीडियो स्टार्ट करें, आप लोग फटाफट शेयर कर दीजिए, सारे विद्यार्थियों को जोड़ दीजिए जिससे कि वो अपना कंटिन्यू कर पाएँ सेशन मित्रों, है ना। चलिए फटाफट शेयर करिए जिससे कि और बच्चे जुड़ पाएँ, है ना। और आप कंप्यूटर पे कंप्यूटर की वीडियो चलाई जा रही है, क्लास चलाया जा रहा है, आप उसे देखें, संस्कृत की क्लास चलाई जा रही है, और आप पिछला वीडियो अपना रिवीजन करें जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। रिवीजन रिवीजन किसी भी कर लीजिए किसी भी पेपर के लिए दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है अपना, तो आप रिवीजन पे थोड़ा ध्यान दें, है ना। चलिए मित्रों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, 132 क्वेश्चन से दोस्तों बात करेंगे आज। मनुष्य के तीन अवशेषी अंगों के नाम बताइए दोस्तों। देखिए अवशेषी अंग का मतलब समझ रहे हैं, जिस जो हमारे शरीर में तो है लेकिन उसका कोई यूज नहीं है दोस्तों, अवशेषी अंग कहलाते हैं। जैसे पहले क्या होता था, टेल होता था, देखते थे आप ना कि आ, हम लोग एक तरह से बानर प्रजाति के ही हैं, ह्यूमन प्रजाति जो है बानर प्रजाति से ही मिली है दोस्तों, मतलब कि निकली है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों, हमारे जो प्रजाति होती है उसे होमोसेपियंस के नाम से जानते हैं हम लोग, होमोसेपियंस के नाम से जानते हैं दोस्तों। आपको पता होना चाहिए पहले के लोगों को टेल होता था, पूंछ होती थी। तो अब हमारे पास पूंछ है लेकिन हमें दिखता तो नहीं है, लेकिन उसका कोई यूज भी नहीं। जैसे कान के बाल हो गए, नाक के बाल हो गए मित्रों, जो नेल हो गया, नेल का जो बाहरी वाला हिस्सा होता है, नेल की पार्ट की बात नहीं करते हैं। नेल में आपको पता है जब चोट लगती है तो ब्लड आने लगता है और बहुत ज़्यादा तेज़ दुखता है दोस्तों। अगर आप कभी सब्जी वगैरह काटते हो, बनाते हो, अगर मिर्च वगैरह की सामान वगैरह धुलते हो, है ना, तो आपको पता है वहाँ पर अगर कट जाता है थोड़ा सा बहुत तेज़ लगता है। लेकिन अगर बात करें जो आगे नेल होता है जिसमें कि मैल वगैरह जम जाते हैं, अगर उसको हम देखें तो एक तरह से क्या है, हमारा अवशेषी अंग ही तो है, है ना दोस्तों। तो क्या है, अवशेषी अंग के रूप में जिसका कोई यूज ना होता है। देख लीजिए, कर्ण के पल्लव की पेशियां हो गई और निमेशक पटल हो गया और वार्मी फॉर्म वार्मी फॉर्म अपेंडिक्स हो गया दोस्तों। अपेंडिक्स पता है आपको, जो आपका लीवर होता है मित्रों, लीवर के जस्ट जो आपकी बड़ी आंत होती है ना, बड़ी आंत छोटी आंत, उसके सर दाएं तरफ देखेंगे लीवर, लीवर मतलब उसके पास ही होता है अपेंडिक्स दोस्तों, जिसका कोई भी यूज नहीं होता है, है ना। एक मांसाहारी छोटा सा कह लीजिए कि एक तरह से गांठ के रूप में होता है दोस्तों, उसका कोई भी यूज नहीं होता हमारे शरीर में, अपेंडिक्स इसे बोलते हैं, है ना। लोग ऑपरेशन के थ्रू भी अपेंडिक्स निकलवा देते हैं जिसका बढ़ जाता है, उसका कोई कार्य नहीं होता हमारे शरीर में, है ना। तो अभी एक तरह से हमारा क्या अवशेषी अंग है दोस्तों। अच्छा, विषाणु में कौन सा अनुवांशिक पदार्थ पाया जाता है दोस्तों? डीएनए भी पाया जाता है और आरएनए भी पाया जाता है। जैसे हमने आपको बहुत बार बताया है, जैसे आपका कोरोना वायरस है, ये किस प्रकार का है, तो एनआरएनए टाइप का है दोस्तों, है ना, एनआरएनए वायरस यह है, ठीक है, याद रखेंगे मित्रों, है ना। चलते हैं नेक्स्ट में, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं? एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन दोस्तों किसे कहते हैं? तो आपको पता है जो बेंजीन के सरल सूत्र होते हैं एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। जैसे बेंजीन का फार्मूला अच्छा बता देगा कोई, बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स दोस्तों, जो कलर उड़ाने के लिए, कलर वगैरह उड़ाने के लिए इसका यूज किया जाता है, है ना। आपको पता है कि स्वेटर वगैरह जो धुलते हैं उसमें कौन सा पाउडर होता है, बताएंगे कोई? बता दीजिए, देख लेते हैं कितने बच्चों को पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं मित्रों, इसके बारे में हमने आपको बताया है दोस्तों। एल्केन, एल्कीन, एल्काइन का उदाहरण बताइए दोस्तों। हमने बताया आपको सी एन, बहुत बार हमने बताया है। एल्केन का मतलब, एल्केन का मतलब होता है संतृप्त बॉन्ड, है ना, संतृप्त hydrocarbon, C N H two N plus two करके आता है। और एल्कीन का मतलब होता है C N H two N होता है एल्कीन, और एल्काइन का मतलब होता है C N H two N minus two होता है दोस्तों, यह होता है। ये दोनों तो एल्काइन होते हैं और यह एल्केन होता है, है ना मित्रों, आपको पता होना चाहिए बात। तो एल्केन, एल्कीन, एल्काइन दोस्तों, जिसमें सिंगल बॉन्ड होते हैं एल्कीन कहलाता, एल्केन कहलाता है, और जिसमें डबल बॉन्ड होते हैं वो एल्कीन होता है, और जिसमें ट्रिपल बॉन्ड होता है वह एल्काइन होता है। कार्बन कार्बन अणुओं के बीच की बात हो रहा है, है ना दोस्तों, याद रखेंगे। मेथेन, एथेन, एथिलीन एवं एसिटिलीन का सूत्र बताइए दोस्तों। आप बना सकते हैं, विधिवत बना सकते हैं, अच्छे तरीके से बना सकते हैं। मेथेन का मतलब क्या, एन आ रहा है तो पहला है methane, meth eth prop but pent hex hept oct non doc, इस तरह आप याद कर लेंगे। एक से लेकर दस तक तो जाहिर सी बात है सारे बच्चों की जुबान पे होना चाहिए दोस्तों। मेथ की बात हुआ है तो मेथ में हम एन बराबर एक यूज करेंगे, तो एन के प्लेस में जब एक रखेंगे तो सी की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगा, और H two plus two four हो जाएगा, यानी कि सी एच फोर इसका राइट आंसर मेथेन हो जाएगा। अगर एथेन की बात करते हैं तो एन की वैल्यू दो होगी, तो सी टू एच दो दूनी चार प्लस दो सिक्स हो जाएगा मित्रों, है ना। अगर एसिटिलीन की बात करेंगे मित्रों, एसिटिलीन तो आपको पता है जब एन की वैल्यू आप दो रखेंगे तो आपको मिलने वाला है क्या, पता है दोस्तों क्या मिलेगा, C N H two N minus two. देखिए करके, तो देखिए एन की वैल्यू जब दो रखेंगे, क्योंकि हमको पता है मेथिलीन, एसिटिलीन इस तरह पाया जाता है, तो एन की वैल्यू जब दो रखेंगे तो दो दूनी चार माइनस दो दो, यानी कि यह मिला आपको C two H two. Acetylene आपको पता है दोस्तों जो कि फलों के पकाने के लिए यूज किया जाता है, है ना। एनिलीडा तथा आर्थ्रोपोडा के बीच की कड़ी को कहते हैं पेरीपेप्ट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? पेरीपेप्ट्स कहते हैं। आर्थ्रोपोडा विश्व जगत का सबसे बड़ा दोस्तों जंतु जगत है, याद रखेंगे विश्व जगत में सबसे बड़ा जंतु जगत के नाम से आर्थ्रोपोडा जाना जाता है, जिसमें मकड़ी हो गई, जिसमें आठ टांग होते हैं, है ना, सब के सब इसी आर्थ्रोपोडा में आ जाते हैं। जैसे तितली हो गया, मधुमक्खी हो गया, कह लीजिए मकड़ी हो गया दोस्तों, है ना, छोटे मोटे इंसेक्ट जितने भी हो गए सब के सब आर्थ्रोपोडा में आ जाते हैं, है ना। एनिलीडा में कम ही होते हैं, याद रखेंगे मित्रों इसको। पर्णाभ पर्व, पर्णाभ पर्व किसे कहते हैं दोस्तों? यह पर्णाभ स्तंभ का छोटा रूप होता है, इसमें मुख्य तना सामान्य होता है और पत्तियां बहुत छोटी होती हैं तथा शल्क होती हैं, तथा और जैसे शतावरी या एस्पेरगम इसका एग्जाम्पल है। जलीय पौधों की पत्तियों की विशेषताएं बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 139 नंबर का। जलीय पौधे मतलब कि जलकुंभी की पत्ती की ऊपरी सतह पर मोमी पदार्थ की परत होती है, याद रखेंगे जब पानी उस पर पड़ता है तो सरक जाता है। जलीय पौधों की पत्तियां कटी फटी होती हैं, है ना, कटी फटी होती हैं। सिंघाड़े में पर्णवृंत फूला हुआ होता है, याद रखेंगे दोस्तों पर्णवृंत जो होता है फूला हुआ होता है सिंघाड़े में, है ना। इतनी बातें भी आप याद रखेंगे दोस्तों।
एक सौ चालीसवें नंबर का क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं दोस्तों, क्या बोला है, जलीय पौधों की जड़ें कैसी होती हैं आपसे पूछा जाता है, तो बता देंगे जलीय पौधों की जड़ें जो होती हैं बहुत ही कम विकसित होती हैं, जड़ें रेशेदार होती हैं, मूल रूप अनुपस्थित या कम विकसित होता है दोस्तों। मूल रोम जो होता है, मूल रूप नहीं, मूल रोम जो उसका होता है अनुपस्थित होता है या फिर बहुत कम विकसित होता है कह लीजिए, है ना। मछलियों में श्वसन हेतु किस अंग का प्रयोग किया जाता है मित्रों? जैसे हम लोग अपने किस अंग का प्रयोग करते हैं दोस्तों, बता देंगे श्वसन नली का यूज करते हैं। आपको पता है हमारे नलियां दो होती हैं, एक एसोफेगस होता है जिसे फूड पाइप बोलते हैं, एक श्वसन नली होता है जिसे हम कहते हैं सांस वाली पाइप। जो एसोफेगस होता है दोस्तों वह हमारे मुख से लेकर हमारे उदर गुहा तक, मतलब कि पेट की छोटी आंत बड़ी आंत तक, या फिर कह लीजिए आपका अग्नाशय तक गया रहता है, है ना, जो कि अग्नाशय जो होता है बहिःस्रावी ग्रंथ और अंतःस्रावी ग्रंथ के नाम से जाना जाता है ना दोस्तों, तो वहाँ तक फैला होता है। लेकिन अगर आप बात करें आप जो आपका श्वसन नली है दोस्तों लंग तक ही होता है, दायां लंग और बायां लंग की तरफ होता है दोस्तों। इसमें देखेंगे आपका कह दीजिए दोस्तों जहाँ पे इसमें ट्रैकिया हो गया और दोस्तों ट्रैकिया वाले पोर्शन पाया जाता है जहाँ से लैरिंग्स, लैरिंग्स जहाँ से आवाज़ निकलती है और ट्रैकिया जहाँ पे हम मिलते हैं हम दोस्तों वहाँ पे पाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, सारी संरचना है, हमने आपको बताया है। तो हम लोग ट्रैकिया वाले पोर्शन से यानी कि लंग्स वाले पाइप से क्या करते हैं दोस्तों, श्वसन लेते हैं। लेकिन मछलियाँ जो होती हैं गलफड़े से श्वसन लेती हैं। कभी आप देखिएगा कि अगर उनका पूंछ पकड़ लेंगे आप ना तो दोस्तों वह श्वसन कर ही नहीं पाएंगे। पानी में अगर उनका पूंछ पकड़ लिए आप ना तो श्वसन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जब गलफड़े से सांस लेती हैं तो पूरे शरीर को वो हिला देती हैं दोस्तों, है ना, याद रखेंगे। यह तथ्य है जिससे आप याद कर सकते हैं। मरुस्थलीय पौधों की जड़ों की विशेषताएं बता दीजिए। तो मरुस्थलीय पौधों की जड़ें अत्यंत विकसित होती हैं जो कि बहुत नीचे तक गई होती हैं दोस्तों। यहाँ पे अल्फा अल्फा नामक पौधे की जड़ें 130 फीट गहरी होती हैं। अल्फा अल्फा नाम की एक पौधा होता है दोस्तों जो कि मरुस्थलीय वाले क्षेत्र में पाया जाता है। कभी कभी जड़ें मांसल होकर जल संचय भी करती हैं, जैसे एस्पेरेगस। एस्पेरेगस दोस्तों एक घास का मैदान, मतलब एक घास की प्रजाति है, याद रखेंगे मित्रों, मतलब एक तरह से कह लीजिए यहाँ की पौधे की प्रजाति है, है ना। मरुस्थलीय जो होते हैं दोस्तों पौधे ना, वो पानी के लिए अपने जड़ें बहुत अंदर तक गहराई तक ले जाते हैं, है ना, याद रखेंगे। बैकेलाइट का उपयोग बताइए। बैकेलाइट दोस्तों किस प्रकार का, अच्छा बता देंगे, यह प्लास्टिक है तो बता देंगे यह थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है, थर्मोसेटिंग है, जिसको एक बार सेट कर दिए भैया वो सेट ही रहेगा, अगर उसको जला दिए गला दिए तो काला पड़ जाता है, है ना। तो याद रखेंगे जैसे स्विचेज वगैरह बनते हैं हमारे ना, बैकेलाइट से ही बनते हैं। जो पहले लैंडलाइन टेलीफोन हुआ करता था दोस्तों वह भी बैकेलाइट से ही बनता था, है ना, याद रखेंगे। बैकेलाइट का उपयोग रेडियो, टेलीविजन आदि के केस तथा बाल्टी आदि बनाने में किया जाता है दोस्तों। प्रोड्यूसर गैस अच्छा बता देंगे। देखिए प्रोड्यूसर गैस होता है, एक वाटर गैस होता है दोस्तों, हम आपको दोनों का अंतर बता देते हैं दोस्तों, ध्यान से देखिए। प्रोड्यूसर गैस में सीओ जो कार्बन मोनोऑक्साइड, उसके साथ नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाई पाया जाता है, नाइट्रोजन के दो अणु पाए जाते हैं। और जो आपके वाटर गैस होता है दोस्तों उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ एच टू पाया जाता है, याद रखेंगे मित्रों। इस, इसी तरह एक और होता है दोस्तों, बता देंगे क्या आप? अच्छा चलिए आगे आएगा, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसको पहले से हम उसका पोल नहीं खोलते हैं, है ना। देखिए दोस्तों यहाँ से लघु उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होता है, तो लघु उत्तरीय हम आज ही स्टार्ट कर लेते हैं जिससे कि पाँच छः प्रश्न हो जाए हमारे। देखिए ध्यान से, प्रकाश का अपवर्तन का नियम, दोस्तों प्रकाश के दो अपवर्तन के नियम है, आपको पता है। आपतित किरण, देखिए जैसे ये आपका कह लीजिए एक हम एक तरह से एक ले लेते हैं बेस, यह अभिलंब है, है ना। इस अभिलंब यहाँ पे आपतित किरण, आपतित किरण हो गई दोस्तों, आपतित किरण, और यह अभिलंब, और यहाँ से जो परिवर्तित किरण हो रही है, जो यहाँ से निकल रही है अपवर्तित किरण, आपतित किरण, अपवर्तित किरण, मतलब कि इंसिडेंट रे और आपका रिफ्लेक्टेड रे, और यह आपका जो यह वाला पोर्शन है जिसे हम अभिलंब बोलते हैं दोस्तों, यह तीनों के तीनों एक पॉइंट पर मिले, यह पहला नियम हो गया। दूसरा नियम यह कहता है कि किन्हीं भी दो माध्यमों में अगर यहाँ पे अपवर्तित किरण यहाँ से, आपतित किरण यहाँ से आ रही है और यहाँ से अपवर्तित हो रही है, तो इसका अपवर्तन कोण और परावर्तन कोण, मतलब कि अपवर्त अपवर्तन कोण और परावर्तन कोण दोनों के दोनों बराबर होने चाहिए। मतलब कि आई बराबर आर, रिफ्लेक्टेड किरण का जो रिफ्लेक्टेड रे का जो कोण बन रहा है, जिस कोण पे वो रिफ्लेक्ट हो रहा है, और इंसिडेंट रे जिस एंगल पे गिर रही है सतह पर दोस्तों, उन दोनों का जो एंगल है वो दोनों बराबर होना चाहिए, यह बोला जा रहा है, है ना। तो याद रखेंगे दोस्तों, साइन आई बराबर साइन आर, है ना, ये ज्या नियम फॉलो करता है, तो इसे बोलते हैं नियतांक। साइन आई अपन साइन आर को ही बोलते हैं स्नेल नियम मित्रों। तो यही होता है स्नेल नियम भी, ये आ जाता है अपवर्तन के नियम में मित्रों। देखिए अपवर्तन दूसरा है, परावर्तन दूसरा है दोस्तों, अपवर्तन दूसरा है, परावर्तन दूसरा है, ये बात आप याद रखेंगे मित्रों, है ना। चलते हैं नेक्स्ट पे दोस्तों। दोस्तों ये परावर्तन का नियम हमने बता दिया कि आपको अपवर्तन में दोस्तों यहाँ से नीचे आती है ना, यहाँ से ऐसे अभिलंब की तरफ झुकती है या फिर अभिलंब से दूर जाती है रे, है ना। तो ये तीनों बस कह लेंगे कि अपवर्तन किरण और आपतित किरण, है ना, और अभिलंब तीनों एक समतल पे होता है। और दूसरा नियम स्नेल नियम को फॉलो करता है, यह होता है, है ना, याद रखेंगे मित्रों। अच्छा, अवतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण का उपयोग बता दीजिए। देखिए दोस्तों हम आपको मुजबानी बताते हैं। देखिए अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण आपको पता है, अवतल दर्पण का मतलब क्या होता है, उत्तल दर्पण का मतलब। अवतल दर्पण में जो उभरी हुआ पोर्शन, उभरा हुआ पोर्शन होता है यह वाला, इस पे कलई किया होता है सिल्वर से या फिर सिल्वर की कोटिंग या फिर जर्मनी जर्मेनियम का कोटिंग से किया जाता है, है ना। और जो उत्तल दर्पण होता है मित्रों, उसमें अंदर की तरफ कोटिंग की होती है, इसे क्या कहते हैं हम, इसे कहते हैं भैया अभी अपसारी लेंस। अपसारी मतलब कि divergent lens, sorry divergent mirror भैया, डाइवर्जेंट मिरर मतलब यहाँ से रे अगर टकराएगी ना तो ये बिल्कुल फैला देती है ऐसे ऐसे। और जो यहाँ पे आपका कन्वर्जेंट वाला होता है, मतलब कि अभिसारी दर्पण जिसे बोलते हैं, अभिसारी आपका दर्पण जिसे बोलते हैं भैया, उसे क्या बोलते हैं, अवतल दर्पण के नाम से जानते हैं। यह क्या काम करता है भैया, यह किसी भी रे को जो कि इसके मुख्य अक्ष के समांतर आता है उसे फोकस पर क्या कर देती है भैया, सिकोड़ देती है फोकस पर। इसे कहते हैं हम अवतल दर्पण, इसे कहते हैं उत्तल दर्पण। अब दोनों का उपयोग देख लीजिए। जो उत्तल दर्पण होता है, मात्र एक चीज याद रखिए उत्तल दर्पण से, जो गाड़ी का रेयर व्यू होता है दोस्तों उसको देखने के लिए, जैसे गाड़ी की साइड से आ रही है मान लीजिए, तो आप उसे छोटा करके ही देखेंगे बड़ी चीज को ना, तो उसमें कर लीजिए कि हम क्या देखते हैं, उत्तल दर्पण का यूज देखते हैं भैया, है ना, याद रखेंगे। जैसे कभी आप देखे होंगे कि दोस्तों सोडियम परावर्तक लैंप जो रोड पे लगा होता है वो भी देखते होंगे, वह सारी चीज़ों को क्या करता है दोस्तों, सिकोड़ कर मतलब फैलाने का काम करता है ना, सिकोड़ देता है। तो ये काम करेंगे मतलब फैलाने का काम करता है, वहाँ पे उजाले आपको ज़्यादा चाहिए होता है ना, तो इस तरह से वहाँ पे उत्तल दर्पण का यूज होता है। और यहाँ पे देखेंगे जो आपका अवतल दर्पण है दोस्तों बहुत जगह यूज होता है, जैसे कि डॉक्टर यूज करते हैं, आँख कान नाक जो डेंटल वाले डॉक्टर हो गए, जो आई वाले डॉक्टर हो गए, जो नोज ना और ईयर वाले डॉक्टर हो गए दोस्तों, ये लोग यूज करते हैं उसको, है ना। और अवतल दर्पण दाढ़ी बनाने की वाला जो नाई होता है दोस्तों वो भी यूज करता है, है ना। गाड़ी के हेडलाइट जो आगे होता है वहाँ भी यूज होता है, जो हम लोग फोकस लाइट लेके चलते हैं ना, कल टॉर्च, उसमें भी यूज होता है दोस्तों। ये सारी चीज़ें याद रखेंगे आप, है ना। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे अवतल दर्पण की बात हुआ है, उत्तल दर्पण की बात हुआ है। अवतल दर्पण में छह प्रकार के प्रतिबिंब बनते हैं। अवतल दर्पण में अभिसारी भी बनता है, है ना दोस्तों, याद रखेंगे। मतलब अभिसारी तो होता ही है अवतल दर्पण, इसमें कह लीजिए कि दोस्तों वास्तविक प्रतिबिंब बनता है और आभासी प्रतिबिंब भी बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब पांच प्रकार से बनते हैं और दोस्तों आभासी प्रतिबिंब सिर्फ एक प्रकार का बनता है इसमें, जो कि वस्तु से बहुत बड़ा बनता है। और जो आपका उत्तल दर्पण होता है दोस्तों मित्रों, इसमें केवल और केवल एक प्रकार का प्रतिबिंब बनता है, सीधा बनता है और आपका आभासी बनता है और वस्तु से बहुत छोटा बनता है, है ना, याद रखेंगे मित्रों, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। प्रकाश का प्रकीर्णन क्या है? अच्छा दोस्तों प्रकाश का प्रकीर्णन आपने कभी समझा है? जैसे देखिए जो हमारा प्रिज्म होता है उससे जब श्वेत प्रकाश टकराती है तो विबग्योर सात कलर में बढ़ जाती है। वायलेट सबसे नीचे होता है जो सबसे ज़्यादा फैलता है, जिसकी आवृत्ति सबसे आवृत्ति सबसे ज़्यादा होती है और एनर्जी भी सबसे ज़्यादा होती है। लेकिन जो सबसे ऊपर होता है रेड होता है, जिसका तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है, सबसे दूर तक जाता है, उसी को हम कल ट्रैफिक सिग्नल में यूज करते हैं मित्रों, है ना। क्योंकि उसका तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होता है, वेवलेंथ ज़्यादा होता है, ज़्यादा दूर तक जाता है, उसमें एनर्जी कम होती है, है ना, वेदन क्षमता कम होता है उसकी, इस वजह से वो ज़्यादा दूर तक ट्रेवल करता है, इस वजह से हमें दूर तक दिखाई देता है, इस वजह से हम उसे ट्रैफिक सिग्नल हो गया, हर जगह ट्रैफिक सिग्नल, चाहे रेलवे से रिलेटेड हो, चाहे रोड से रिलेटेड हो, चाहे वह वायुयान से रिलेटेड हो, हर जगह उसका यूज होता है मित्रों, है ना, याद रखेंगे। प्रकाश का प्रकीर्णन का मतलब हो गया दोस्तों, जब प्रकाश किसी माध्यम से गुजरता है तो इसमें धूल एवं अन्य पदार्थों के अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं, तो उनके द्वारा प्रकाश समस्त दिशाओं में प्रसारित कर दिया जाता है। इस घटना को ही प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं, है ना, याद रखेंगे दोस्तों। बैंगनी किरण का प्रकाश का प्रकीर्णन बहुत ज़्यादा होता है और लाल का बहुत ही कम होता है दोस्तों, याद रखेंगे लाल का प्रकीर्णन बहुत कम होता है, इसलिए दूर तक ट्रेवल करता है। जैसे आप सुबह सुबह देखते होंगे कि सूर्य का लालिमा दिखाई देता है, क्यों? क्योंकि आपको पता है जो रेड किरण होता है दोस्तों बहुत दूर तक फैल जाता है, मतलब बहुत दूर से दिखाई देता है, क्योंकि बहुत कम फैलता है इसलिए दूर तक ट्रेवल करता है। इस वजह से कह लेंगे कि प्रकीर्णन के कारण हमें सुबह का जो सूर्य होता है उसका जो किरण होता है दोस्तों लाल लाल दिखाई देता है, है ना। शाम को भी यही काम होता है, क्योंकि वह <coughs> अर्थ के बिल्कुल नज़दीक होता है दोस्तों, सॉरी अर्थ के बिल्कुल दूर होता है जब निकलते समय, जब दूर होता है तो बहुत दूर से हमें दिखाई देने वाला कौन सा किरण है, इस तरह से बता लेंगे, वही लाल किरण है, है ना, क्योंकि ज़्यादा दूर तक ट्रेवल करता है, फैलता कम है, तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण मित्रों, है ना।
देखते होंगे मित्रों की तारे वगैरह भी टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। इसमें दो कारण होता है तारे टिमटिमाने में, एक तो प्रकाश का प्रकीर्णन हो गया, एक तो और कारण हो जाता है दोस्तों, पता है प्रकाश का प्रकीर्णन का मतलब समझिए जो धूल कण है ना, इसकी वजह से तारे टिमटिमाते हैं। एक तो अपवर्तन होता है जिसे रिफ्रैक्शन बोलते हैं, रिफ्रैक्शन के कारण भी ऐसा होता है दोस्तों। और एक पूर्ण आंतरिक परावर्तन भी कह लीजिए इसमें आ जाता है, है ना। बहुत सारे कारण हैं, हम आपको बता देंगे कैसे देखते हैं, किस नज़र से देखेंगे। अच्छा देखिए इसका आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर चार का, प्रकाश के अपवर्तन के कारण घटने वाली घटनाएं कौन-कौन सी हैं? प्रकाश के अपवर्तन के कारण, जैसे कि आप अपवर्तन का मतलब वही रिफ्रैक्शन, जैसे आप कभी किसी टब में कोई टब बाल्टी से भरा हुआ पानी ले लीजिए, उसमें कोई सिक्का डाल दीजिए, तो सिक्के को देखेंगे तल से थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है, तो यह भी एक प्रकाश का अपवर्तन है। जैसे आप कोई स्टिक ले लीजिए, स्टिक को पानी में जब आप पानी में जब इन करेंगे तो उसमें देखेंगे कि जो अभिलंब होगा, अभिलंब से थोड़ा सा मुड़ा हुआ आपको दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों आपको पता है जब आप सघन माध्यम से विरल माध्यम में कोई किरण ले जाते हैं, सघन माध्यम से विरल माध्यम, तो अभिलंब से दूर हट जाती है वो किरण। लेकिन आप विरल से जब सघन में आते हैं तो वही पूर्ण आंतरिक परावर्तन का कारण बन जाता है, है ना। सॉरी, जब सघन से विरल में आते हैं तब पूर्ण आंतरिक परावर्तन का कारण बनता है, लेकिन जब आप विरल से सघन में आते हैं तो वो देखेंगे कि जो आपका रे है ना वो अभिलंब की तरफ झुक जाती है। जब सघन से विरल में आएंगे तो अभिलंब से दूर, और जब विरल से सघन में आएंगे तो दोस्तों अभिलंब के तरफ झुक जाती है। यही होता है प्रकाश का अपवर्तन दोस्तों, याद रखेंगे मित्रों। इसके कारण बहुत सारे हैं, जैसे तारों का टिमटिमाना हो गया, हमने अभी हमने आपको बताया, धूल कण के कारण तारे टिमटिमाते हैं, दिखाई नहीं देते अच्छे से, क्योंकि हमें टिमटिमाता हुआ दिखाई देता है, असली में टिमटिमाते थोड़े हैं, है ना। एक सन है, ये सन क्या है, सबसे छोटा स्टार है दोस्तों, है ना, याद रखेंगे। द्रव में अंशतः डूबी हुई सीधी सीधी छड़ हो गई, यह बिल्कुल टेढ़ी दिखाई देती है। पानी से भरा हुआ बर्तन के तली में पड़ा हुआ कोई सिक्का ऊपर उठा दिखाई देता है। मछली की वास्तविक गहराई के ऊपर उठी हुई दिखाई देती है। मछली अगर मारना है हमें, मछली पकड़ना है, मान लीजिए हमें मछली पकड़ना है तो भैया तो हम क्या करेंगे, मछली की वास्तविक गहराई से थोड़ा सा ऊपर निशाना लगाएंगे। बताइए सही है? नहीं, मछली की वास्तविक गहराई जो हमको दिख रही है वहां पे निशाना हमको लगाना है रियल में, लेकिन मछली थोड़ी ऊपर दिखती है हमें, क्यों? क्योंकि प्रकाश के अपवर्तन के कारण भैया, तो इस वजह से मछली की जो हमें गहराई दिखती है उसे नीचे निशाना लगाना पड़ेगा, तब जाके मछली पकड़ पाएंगे, है ना। लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन हेतु क्या शर्तें हैं? पूर्ण आंतरिक परावर्तन की शर्तें बता दीजिए। प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में आना चाहिए, पहली शर्त तो यह होनी चाहिए। आपतन कोण क्रांतिक कोण से बड़ा होना चाहिए, आपतन कोण जो है, जो <coughs> क्रांतिक कोण से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, याद रखेंगे। पूर्ण आंतरिक परावर्तन भी होना चाहिए। पूर्ण आंतरिक परावर्तन का मतलब जिस माध्यम से कोई रे आती है उसी माध्यम से चली जाती है, याद रखेंगे। हीरे का चमकना भी एक तरह से भैया पूर्ण आंतरिक परावर्तन है। रेगिस्तान में मृग मरीचिका बनना ये भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन का कारण। जल में पड़ी परखनली का चमकना ये भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन का कारण है दोस्तों। ये कांच में आई दरार का चमकना ये भी पूर्ण आंतरिक का परावर्तन का कारण है दोस्तों, याद रखेंगे मित्रों, है ना दोस्तों। एक होता है दोस्तों आपका कह लीजिए एक प्रकाशिक तंतु होता है, उसका भी उसमें जो लाइट गुजरती है दोस्तों ना, वो भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ही निकलती है, है ना। तो याद रखेंगे, ये भी याद रखेंगे आप इतनी बातें। तो जो प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किसे कहते हैं, आपको पता है प्रिज्म वाला, वही सारी कहानी आप लिख देंगे। लाल किरण सबसे कम एनर्जी रखती है, सबसे कम फैलती है, सबसे कम आवृत्ति होती है। लाल किरण का सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य होता है, सबसे तेज गति होती है। और बैंगनी किरण का दोस्तों सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है, इसमें सबसे ज़्यादा फैलती है और इसमें सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है। इस तरह आप इसको लिख देंगे भैया, बक देंगे पूरा, है ना दोस्तों। यह पूरा का पूरा वर्ण विक्षेपण तक हमने खत्म कर लिया। कल से सातवें क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे मित्रों। इससे पहले आप फटाफट शेयर कर देंगे जिससे कि सारे बच्चे जुड़ सके मित्रों, है ना। चलिए धन्यवाद। कोई भी अगर आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आया करें तो आप लिख दिया करें नीचे, हम देख लेंगे उसको और नेक्स्ट वीडियो में उसको ले लेंगे आपका क्वेश्चन दोस्तों, है ना। चलिए धन्यवाद मित्रों।